सो हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech. गाइस आज इस वीडियो में एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम का एक बहुत ही जेन्युइन सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, वो प्रॉब्लम क्या है? वो प्रॉब्लम यह है कि आपका सिस्टम स्टार्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, आपका सिस्टम बूट नहीं हो रहा है और आपके माइंड में अब ख्याल आ रहा है कि मेरा सिस्टम बूट नहीं हो रहा है, करप्ट हो गया है, मुझे इसको फॉर्मेट करना है। लेकिन आप फॉर्मेट क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि सी ड्राइव में आपका डेटा रखा हुआ है, इंपॉर्टेंट डेटा, जिसको आप फॉर्मेट नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। तो कैसे हम उस डेटा को मूव कर सकते हैं दूसरी ड्राइव में, या फिर उस कैसे उस डेटा को बचा सकते हैं, ये प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। ऐसी काफी सारी सिचुएशन है जिनसे आपको गुजरना पड़ सकता है, जिसमें आप फ्रस्ट्रेट होकर जस्ट अपने सिस्टम को फॉर्मेट कर लेते हैं, ठीक है, और आप अपना डेटा खो बैठते हैं। जैसे आपका सिस्टम में सपोज वायरस या मालवेयर आ गया, आपका सिस्टम स्टार्ट नहीं हो रहा है, या फिर आपका सिस्टम काफी ज्यादा हैंग हो रहा है, आप उसमें कुछ कर भी नहीं पा रहे, इनफैक्ट एक कॉपी पेस्ट एक क्लिक भी नहीं कर पा रहे, तब भी आप ऐसी सिचुएशन में इस ट्रिक का, इस टिप का यूज ले सकते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं। इसके लिए आपको किन किन चीजों की जरूरत होगी, सबसे पहले आप ये जान लीजिए। सबसे पहले आपको जिस चीज की यहाँ पे जरूरत होगी, क्योंकि आप अपने सिस्टम को फॉर्मेट करने वाले हैं, वापस से दूसरी या फिर सेम विंडोज डालने वाले हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप जो विंडोज इंस्टॉल करेंगे वो पेन ड्राइव की हेल्प से करेंगे या फिर किसी ऑप्टिकल डिवाइस की हेल्प से करेंगे। तो यहां पर सबसे पहले आपको नीड होगी एक पेन ड्राइव की, एक Bootable Pen Drive की, ठीक है। Bootable Pen Drive जो आप अपने सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे थे, विंडोज 10 तो 10, 11 तो 11, 8 तो 8, अगर 7 यूज कर रहे थे तो 7, ठीक है। तो जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप पहले अपने सिस्टम में यूज कर रहे थे वही सेम ऑपरेटिंग सिस्टम की आप विंडोज की जो Bootable Pen Drive है वो क्रिएट करेंगे। अब Bootable Pen Drive क्रिएट करने के दो मेथड हैं, ठीक है। या तो क्योंकि आप अभी अपना सिस्टम एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, तो या तो अपने फ्रेंड का लैपटॉप या सिस्टम की मदद से आप अपने आप Bootable Pen Drive को क्रिएट करेंगे, या फिर आप अपने फ़ोन की मदद से भी कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन ओटीजी सपोर्ट करता है तो फ़ोन की मदद से भी आप ये टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। इसके लिए मैंने आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा कि फ़ोन की मदद से आप Bootable Pen Drive कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। दोस्त के सिस्टम से आप कैसे टास्क को प्रोसीड करेंगे वो आप देख लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मुझे सबसे पहले एक टूल की नीड होगी जिसकी मदद से मैं Bootable Pen Drive बनाऊंगा, और एक पेन ड्राइव जैसे कि जो मैंने अपने सिस्टम में लगा दी है सिक्सटी फोर जी बी की है, जो आप देख सकते हैं वो मुझे यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। एक आईएसओ की नीड होगी जिसे आप डाउनलोड करेंगे। काफी सारे मेथड हैं डाउनलोड करने के, आप जस्ट माइक्रोसॉफ्ट की जेन्युइन वेबसाइट पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई आईएसओ पहले से हो तो उसका यूज ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे अपनी आईएसओ जो कि जैसे कि मैं अभी विंडोज़ 11 यूज़ कर रहा था अपने सिस्टम में, तो मैं विंडोज़ 11 की आईएसओ ही यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो विंडोज़ 11 की आईएसओ मैंने चूज करी, ओपन किया इसको, और यहाँ पे जितनी भी सेटिंग्स हैं वो स्टैंडर्ड सेटिंग रहने दी, और क्योंकि मुझे पेन ड्राइव को बूटेबल बनाना है तो जस्ट मैं यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। नीचे स्टार्ट का बटन आ रहा है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। विद इन 15 टू 20 मिनट्स यहाँ पे हमारी जो पेन ड्राइव है बूटेबल हो जाएगी। फोन का प्रोसेस एकदम डिफरेंट है, फिर से बता रहा हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डेटा को बचाना चाहते हैं तो छोटी सी ट्रिक है, जस्ट आपको इसको यूज लेना है, पेन ड्राइव बूटेबल होनी चाहिए, आप कैसे भी Bootable Pen Drive का इंतजाम करेंगे।
ओके, पेन ड्राइव हमारी बूटेबल हो गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस पीसी में पेन ड्राइव मेरे पास यहाँ पे आ गई है, मेरी Bootable Pen Drive. अब क्या करना है, मुझे अपने उस सिस्टम में जाना है जिसको मैं एक्सेस नहीं कर पा रहा हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये मेरा ऐसा सिस्टम है जिसको मैं अगर ऑन करूंगा तो ये ऑन नहीं होगा या फिर बूट नहीं होगा ऑपरेटिंग सिस्टम में, क्योंकि इसका स्टार्टअप करप्ट हो गया या फिर इसमें बहुत ज़्यादा वायरसेस या फिर मालवेयर है, जिसका अंतिम सॉल्यूशन यही है कि मुझे अपनी सी ड्राइव को फॉर्मेट करना है तभी मैं बच पाऊंगा। लेकिन सी ड्राइव को फॉर्मेट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरा इंपॉर्टेंट डेटा है, तो इसलिए मैं अपनी पेन ड्राइव इस सिस्टम में लगाऊंगा क्योंकि मैंने Bootable Pen Drive बना ली है सेम ऑपरेटिंग सिस्टम की। और यहां पर मैं जाऊंगा बूट ऑप्शन मेन्यू में। तो यहां पर जैसे ही हर सिस्टम का अलग-अलग सिस्टम होता है, कई बार मैंने आपको बताया क्योंकि काफी सारी ट्रि-, ट्रिक्स मैंने आपको बूट ऑप्शन मेन्यू के लिए बताई है। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने पेन ड्राइव लगाई और सिस्टम मेरा स्टार्ट होगा तो नीचे आप देख सकते हैं मेरे पास ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे पॉज करके आपको दिखा रहा हूँ, Pre-, uh, press delete to run BIOS setup and F11 to run boot menu। तो हमें जाना है बूट मेन्यू में, बायोस सेटअप की जरूरत नहीं हमें, हमें जाना है बूट मेन्यू में, जहां पर हम ये चूज कर सके कि हमें कौन सी डिवाइस से अपना सिस्टम बूट करना है। क्योंकि हम यहाँ पे अपनी pen drive, bootable pen drive use करें तो हम Bootable Pen Drive से अपना सिस्टम बूट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं प्लीज सेलेक्ट बूट डिवाइस का मेरे पास ऑप्शन आ गया और जितनी भी हार्ड ड्राइव्स या फिर जितनी भी स्टोरेज डिवाइसेस मेरे सिस्टम में कनेक्टेड हैं उनसे बूट करने के लिए मेरे पास यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम अपनी पेन ड्राइव सेलेक्ट करेंगे। तो आप अपनी पेन ड्राइव ध्यान से सेलेक्ट करेंगे। अगर आप जीपीटी मोड में अपनी पेन ड्राइव को फॉर्मेट करके बूटेबल बनाए हैं तो वहां पर आपके पास यूईएफआई का ऑप्शन आएगा, अदरवाइज एमबीआर में डायरेक्ट आपके पास आपकी पेन ड्राइव का नाम आपको सिलेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर जस्ट आप अपनी पेन ड्राइव सेलेक्ट करेंगे। अदरवाइज अगर आप, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो एक के बाद एक ट्राई कीजिएगा तो आप सिस्टम में बूट कर जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने अपनी पेन ड्राइव सेलेक्ट करी, सिस्टम बूट हो रहा है मेरा, और बूट होने के बाद यहाँ पर जो विंडोज 11 का सेटअप है वो स्टार्ट होगा। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि यार ये तो हम उस प्रोसेस की तरफ बढ़ रहे हैं कि सी ड्राइव को हम फॉर्मेट ही करने वाले हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पे जो ट्रिक है वो यहीं से शुरुआत होगी। तो विंडोज 11 का जो, अ, सेटअप है वो मेरे पास आप यहाँ पे आ गया। और नेक्स्ट करते हैं नेक्स्ट स्क्रीन, जो कि एक इंपॉर्टेंट स्क्रीन है, क्योंकि यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक इंस्टॉल नाउ का और एक नीचे लेफ्ट हैंड साइड में आएगा रिपेयर your computer का। तो आपको यूज करना है रिपेयर योर कंप्यूटर का। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आपका सिस्टम किसी भी हाल में रिपेयर नहीं हो पा रहा है या फिर रिपेयर आप करना नहीं चाहते क्योंकि आपके सिस्टम में वायरसेस या फिर मालवेयर इतने ज्यादा है कि आपको रिपेयर नहीं करना, आपको उसको फॉर्मेट ही करना है, बशर्ते आप अपना डेटा बचा रहे हैं। तो डेटा हम यहाँ पे बचा रहे हैं। तो जैसे हम रिपेयर your computer पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ जाएंगे और यहाँ पे ट्रबल शूट पे आपको क्लिक करना है और ट्रबल शूट पे क्लिक करने के बाद आपको कमांड प्रॉम्प्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, कमांड प्रॉम्प्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कमांड प्रॉम्प्ट हमारा ओपन हो गया है। हमें यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट की हेल्प से कोई एक ऐसी एप्लीकेशन ओपन करनी है जिसकी मदद से हम अपना डेटा एक्सेस कर पाए, अपनी उन, अपने सिस्टम की उन पार्टीशन को एक्सेस कर पाए जिनमें हमारा डेटा है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे नोटपैड। नोटपैड एक ऐप-, ऐसी एप्लीकेशन है, एक सिंपल एप्लीकेशन है जिसके लिए आपको किसी भी डायरेक्टरी में जाने की जरूरत नहीं है। आपकी सीधी सिस्टम एप्लीकेशन है तो डायरेक्ट आप नोटपैड लिख के डायरेक्ट एंटर बटन दबा के नोटपैड ओपन कर सकते हैं। नोटपैड ओपन हो गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे फाइल में जाएंगे, आपके पास यहाँ पे ऊपर फाइल एडिट फॉर्मेट आ रहा है, फाइल में जाएंगे और फाइल में जाने के बाद ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके पास डायरेक्टरीज आ गई है और दिस पीसी पे आप क्लिक करेंगे और दिस पीसी पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आप उनकी अपने सिस्टम की उन सभी ड्राइव्स को देख पा रहे हैं जिनको आप एक्सेस नहीं कर पा रहे थे वायरस की वजह से, या फिर नहीं करना चाह रहे थे क्योंकि आपको सिस्टम फॉर्मेट करना है क्योंकि हैंग बहुत ज़्यादा हो रहा था। तो कोई भी सिनारियो हो, आपको जस्ट अपना डेटा बचाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपनी ड्राइव्स को एक्सेस कर पा रहा हूँ, सी डी ई सभी ड्राइव मुझे नजर आ रही है। अब बात है मेन मुद्दा यहाँ पे सी ड्राइव का, क्योंकि हम सी ड्राइव को अगर फॉर्मेट करेंगे तो हमारा डेटा चले जाता। यहाँ पे अब हम सी ड्राइव को एक्सेस कर पा रहे हैं, अपने डेटा को देख सकते हैं। सी ड्राइव में मैं गया, सी ड्राइव में यहाँ पर आपका डेटा जहाँ पर भी हो आपको उसको लोकेट करना है, चाहे वो डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में हो, चाहे वो डेस्कटॉप के फोल्डर में हो, आपको यूजर्स में जाके अपने डेटा को लोकेट करना है कि आपका कौन से यूजर के किस फोल्डर में डेटा था। यहाँ पर नीचे फाइल्स ऑफ टाइप जो आ रहा है उसको आप ऑल फाइल्स कर देंगे, जिससे क्या होगा कि आपकी सभी फाइल्स विजिबल रहेगी, चाहे वो पीपीटी की फाइल हो, चाहे वो एक्सेल की फाइल हो। तो वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, इसलिए आप ऑल फाइल कर दीजिएगा, जिससे ऑल फाइल कर दीजिएगा, जिससे कि आपको सभी फाइल्स यहाँ पर नजर आ जाए। ओके, देन आपको क्या करना है, जस्ट ऑल फाइल करने के बाद अब आपकी फाइल जब लोकेट हो जाए तो जस्ट आप उसको कॉपी करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप सिंगल फाइल या फिर सिंगल फोल्डर एक बार में कॉपी कर सकते हैं। तो जहां पर भी आपको लगता है कि इस पर्टिकुलर फोल्डर में आपका डेटा है तो आप उस पूरे के पूरे फोल्डर को कॉपी कर सकते हैं, या फिर आप अपनी पर्टिकुलर फाइल को कॉपी कर सकते हैं। तो जैसा कि सपोज ये मेरा आ, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपनी फाइल को लोकेट कर रहा हूँ लगातार। तो ये जैसा कि मेरा डाउनलोड का फोल्डर है, मैंने इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं बैक आया और बैक आने के बाद मैंने इसको डी ड्राइव में यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये डी ड्राइव को ओपन किया और नीचे आके यहाँ पे मैंने राइट क्लिक करके इसको पेस्ट कर दिया। यहाँ पे आपको पेस्ट करने की, कॉपी पेस्ट करने की प्रोसेसिंग नजर नहीं होगी, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम ऑफलाइन मोड, इसे हम ऑफलाइन मोड बोलेंगे क्योंकि हमारा जो प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है वो तो ऑफलाइन है, ये हम कर रहे हैं पेन ड्राइव की मदद से उसको एक्सेस। ऑफलाइन मोड में जब हम डेटा को ट्रांसफर करते हैं तो वो बहुत तेजी से ट्रांसफर हो रहा होता है, तो ग्राफिकली हमें यहाँ पे नजर नहीं आएगा लेकिन डेटा हमारा ट्रांसफर हो रहा होगा। तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, अगर आपका डेटा का साइज बहुत बड़ा है तो थोड़ा ज्यादा पेशेंस रखेंगे और पर्टिकुलर फोल्डर को आप पर्टिकुलर ड्राइव में रिफ्रेश करके चेक कर सकते हैं कि यहाँ फोल्डर कॉपी हो गया, देन फोल्डर के अंदर की आप फाइल्स चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो तीन फोल्डर कॉपी करके यहाँ पे आपको बताया और यहाँ पर जो फोल्डर हैं और उनके जो सब फोल्डर्स हैं, सब फाइल्स हैं, वो सब यहाँ पे कॉपी भी हो गए हैं, ठीक है। इस तरीके से हम क्या करेंगे, जो सी ड्राइव का जो डेटा है वो धीरे धीरे मूव करते रहेंगे, ठीक है। जो फाइल्स हैं, फोल्डर्स हैं, जो हमें बचाने हैं उनको मूव कर लेंगे दूसरे ड्राइव में, या फिर कोई एक्सटर्नल पेन ड्राइव या फिर हार्ड ड्राइव लगाकर भी आप उसमें मूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से मूव करके जस्ट आप अपना डेटा कॉपी पेस्ट करते रहेंगे, कॉपी पेस्ट करते रहेंगे। जब आपका पूरा डेटा कॉपी पेस्ट हो जाए आप इस विंडो को क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। आपका टास्क यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, आप इस विंडो को क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे नोटपैड भी क्लोज कर दिया। उसके बाद कमांड प्रॉम्प्ट को भी आप क्लोज कर देंगे और कमांड प्रॉम्प्ट को क्लोज करने के बाद आप टर्न ऑफ योर पीसी पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जस्ट इतना टास्क करने के बाद यहां पर यह तय हो जाएगा कि आप, आपने अपना डेटा बचा लिया है, मूव कर लिया है, डेटा आपका सेफ है।
अब आप अपने सिस्टम को नॉर्मल जो भी प्रोसेस आप यूज लेते हैं, सी ड्राइव को फॉर्मेट करना है, उसमें नई विंडो डालनी है, दूसरी विंडो डालनी है, जो भी आपको करना है आप कीजिए, आपका डेटा सेफ है। ठीक है, तो ये एक छोटा सा तरीका है। हालांकि इसके काफ़ी सारे तरीके हैं कि हम अपने डेटा को एक्सेस करके जस्ट उसको बचा लें। तो यहाँ पर मेन जो प्रॉब्लम आती है लैपटॉप्स के साथ आती है, क्योंकि उसके हार्ड ड्राइव हम डिटैच नहीं कर पाते। अदरवाइज डेस्कटॉप के साथ तो हम हार्ड ड्राइव निकालकर दूसरे में लगाकर फिर उसका डेटा भी बचा लेते हैं। लेकिन ये एकदम सेफेस्ट तरीका है, इससे वायरसेस आपके ट्रांसफर होने के भी खतरे कम हो जाते हैं और आसानी से आप डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।